एक स्कूल के अंदर कितने पीरेट्स लगते हैं, आट पीरेट्स होते हैं, और हर एक पीरेट्स कितने डिरेट्स का होता है, 45 मिनट्स का होते हैं, कितने पीरेट्स का पीरेट्स का हैं, एक पार्ण का है, जो पीरेट्स को इनकिरीज बादाल की नाइन कर दिया है, तो duration क्या हो जाएगा घटेगा obviously क्योंकि हमने क्या इसमें लेट कर रहा है कि assuming the number of school hours to be the same जैसे zero period होता है ना मरी school में उसी तरीके से nine period अब कर दे हैं रहोंने तो अभी हमसे पूछ रहा है कि उसे हर एक period में मतलब कितना time duration होगा तो लिखते हैं पीरेड लिखा हमने और next के time duration next column का नाम है time duration right period कितने दे एक school एक पहले एतने दे 8 और 45 minutes का एक period था अब कितने number of periods कर दे हैं 9 time duration नहीं पता यह हमें निकालना है यानि कि हमने कहल लग दिया a minute ठीक है यह हमने लेड कर लिया x और यह लेड कर लिया हमने y right तो यह कितना हो जाएगा x1 यह कितना हो जाएगा x2 यह कितना हो जाएगा y1 और यह कितना हो जाएगा y2 हम में किया निकालना है time duration निकालना है right तो निकालते हैं से x1 multiply y1 is equals to x2 multiply by 2 पहले कितने थे number of periods 8 time duration कितना था 45 minutes x2 number of periods कितने हो गए हमारे 9 और time duration हमें पता करना है तो यह हमने लट कर लिया 8 तो यह कितना हो जाएगा 40 minutes यानि कि हर एक period में कितना time duration होगा हर एक each period में कितना होगा 40 minutes पहले कितना था 45 minutes तो क्या हो गया घड़िया 5-6 minutes सब में घटा कर क्या बन गया एक नया period बन गया जो कि जिसका नाम लग जया है उन्हें 9th period ठीक है हमने क्या करा number of periods increase करें तो time duration क्या हो जाएगा decrease हो जाएगा यह किसका एक्जामपल है inversely proportional का यहाँ पर आपकी exercise complete होती है 13.2 13.2 exercise complete होने के बाद आपका एक chapter complete हो जाता है 13 chapter next chapter next video मिलते हैं thank you so much अटाम झाता है